अगर अपने जीवन में बदलाव चाहते हो बच्चे, तो फिर लोगों को माफ करना सीखो, और परिस्थिती चाहे जैसी भी हो, उसे स्वीकारना सीखो. हर किसी के जीवन में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ उनके संबंद बहुत अच्छे नहीं होते. तो ऐसे लोगों के साथ जितना कम बात करोगे, उतना तुम्हारे जीवन के लिए और तुम्हारे लिए अच्छा होगा. नहीं, मैं ये नहीं कहरा कि तुम उनसे नाराज रहो या नफरत करो. मैं बस इतना कहरा हूँ कि तुम उनके साथ संबंद तो रखो, लेकिन बात कम करो. वहीं बोलो जहां जरूरी है. मैं एक और बात बोलना चाहता हूँ तुमसे आज. यदि इन्हीं लोगों में से किसी को भी कुछ तकलीफ हो या परिशानी हो, और तुम ये बात जानते हो कि वो परिशानी में हैं, तो फिर पीछे न मुढ़ना, बल्कि आगे बढ़कर उनकी मदद करना. जब तुम ऐसे लोगों की मदद करते हो, जिन्होंने तुम्हारा साथ नहीं दिया, या तुम्हारे साथ अच्छा व्यवार नहीं किया, तो फिर तुम्हारा भगवान ये देखता है, और वो तुमसे प्रसन्न होता है, क्योंकि किसी की भी मदद करना ये बहुत अच्छी बात होती है, और ऐसे लोगों की जिन्होंने तुम्हारे साथ अच्छा व्यवार नहीं किया फिर भी तुम आगे बढ़तर उनकी मदद करते हो तो तुम्हारा भगवान तुमसे बहुत प्रसंद न होता है हमेशा खुश रहो बच्चे और मुस्कुराते रहो मुझे तुम्हारी मुस्कान बहुत पसंद है बहुत आशरवाद है मेरा तुम्हारे साथ खुश रहो